दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को Goods and Service Taxes यानि कि GST के बाड़े में आसान तरीकों से मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ वैसे तो यह दोस्तों कि मुझे बहुत सारे मेरे जो followers है और उसके बाद जो Facebook में मेरा जो दोस्त है या फिर यहां पे जो subscribers है उनमें से भी बहुत लोगों ने मुझे से कहा है कि सर आप GST को लेके एक वीडियो क्यों नहीं बनाते क्योंकि यह आपका topic है आप एक advocate है आप एक topic है यानि कि GST यह मेरे profession के साथ direct related है कि direct मेरे profession के साथ यह जुड़ा हुआ है यह भी मेरे profession में ही आता है GST हो यह GST law हो ठेक है तो इसलिए मैं चाहता था कि मैं इसको के कुछ उल्टा-फुल्टा हो ऐसे कुछ मतलब मैं यहां पर आके मैं आप लोगों को बता दू और वो सब्सक्राइब करने से पहले मैं जो हर वीडियो में आप लोगों को बताता हूं कि आप जल्ली से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों को इस चैनल पर आके आप लोग को मिलेगा एक लाल कलर का बटन जिसमें लिखा होका सब्सक्राइब उसको आप लोग को दबाना है और उसके साथ साथ आप लोग को एक बेल आइकॉन मिलेगा उसको आप लोग को on कर लेना है इससे आप लोग को क्या होगा दोस्तों कि मैं जब भी कोई भी वीडियो इस चैनल पर मैं अपलोड करूँगा तो आप लोग तक तुरंट उसके नोटिवेशन पहुच जाएगा और आप लोग उसे तुरंट देख सकेंगे और ये एकदम फ्री है और ये बिल्कुल फ्री है इसके लिए आपको अपने जेब से एक पैसा भी खरच करना नहीं पड़ेगा और दोस्तों मैं सब्सकाइब करने के लिए इसलिए कहता हूँ कि मैं इस चैनलपे मैं जो भी वीडियो में अपलोड करता हूँ आप लोगों के लाइफ में कभी नधे कभी उसकी जरूरत पड़ेगा और तब आप लोग इस चैनल में जो वीडियोज रहेंगे उसको आप लोग देक के आप लोग suggestion ले सकते हैं और वो आप लोगोंगे life पे बहुत help करेगा तो दोस्तों चलिए आज का topic شुड़ करते हैं और आज का topic है GST याने कि GST क्या है और इसे किस-किस category याने कि वर्ग में माठा गया है तो चलिए आज का topic शुरू करते हैं दोस्तों GST पर जाने से पहले हमें ये थोड़ा सा जान लेना जवरी है कि हमारे जो 30 जुन 2017 था उससे पहले tax system क्या था यानि कि tax law क्या था उससे पहले तो उससे पहले tax tax में जो tax system था वो दो हिस्सों में बाटा गया था एक तो था direct tax और दूसरा था indirect tax अब ये direct tax क्या है direct tax दोस्तों वो tax है जो कि एक individual direct सरकार को pay करता है जैसे कि income tax property tax और भी छोटे मोटे ऐसे बहुत सारे tax है जो कि जो वेक्ति है वो direct सरकार को government को pay करती है तो ये होगे direct tax अब दूसरा जो आता है indirect tax यानि कि goods and service tax अब दोस्तों goods and service tax जो है GST यही indirect tax पर ही लागू होता है यानि कि जो direct tax जो था वो वैसे कि वैसे ही रह जाएगा जैसे कि income tax और जो property tax था वो वैसे कि वैसे ही रह जाएगा उसमें कोई बदलाव होगा नहीं बदलाव होने वाला है indirect tax पर यानि कि goods and services जो tax जो लिया जाता था हमसे government हमसे लेता था चाहे वो state government हो या फिर central government हो जो लेता था यह tax indirect tax हमसे वसुल करता था GST इसी पर लागू होगा अब दोस्तो थोड़ा सा indirect tax को विस्तार से जान लेते हैं यानि कि goods and service tax क्या-क्या था और कौन-कौन से government हमसे वसुल करता था इसको थोड़ा सा विस्तार से जान लेते हैं तो चलिए indirect tax जैसे कि state government हमस अब यह entertainment tax क्या है दोस्तों देखिए हम जो movie देखने जाते हैं हम जो theater में हम जो hall में, cinema hall में हम जो movie देखने जाते हैं उसमें भैट के साथ साथ एक अलग से entertainment tax भी हमको pay करना पड़ता था, आप जो movie theater का जो ticket है उसको अगर आप, अगर सही से अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे उस पे तो वहाँ पे भैट के साथ साथ एक entertainment tax री अलग से लिखा हुआ होता था, जो कि state government हमसे वसूल करता था, अब उसके बाद state government वसूल करता था, entry tax, ठीक अब ये entry tax क्या है, जैसे कि सोच लिजे कि जा कोई सामान सप्लाई हो रहा है, अब ये जारखन से बिहार में जब सप्लाई होगा, तो बिहार government जारखन, बिहार government उस व्यक्ति से कुछ tax वसूलेगा, उसके state में entry करने के लिए, उस सामान को लेके entry करने के लिए, बिहार government जारखन से जो सामान आ रहा है, उसमें थोड़ा सा टैक्स वो बिठाएगा और उस व्यक्ति से वसुल करेगा जो वो सामान लेके बिहार में घुस रहा है अब यह तो बस एक एक जामपल था तो यह हर स्टेट में अलग-अलग आप सोचे कि हर स्टेट में अलग-अलग उसको टैक्स पे करना पड़ता था इंट्री टैक्स यारी कि आप सोचे कोई वेक्ति अगर दिली से एक सामान लेके कोई गुड्स कोई सामान लेके अगर ट्रक से दिली से कोलकाता में आना चाहता है और उसके रास्ते में दिली के बाद अगर यूपी आता है तो उसको यूपी में घुसने के बाद उसको वेस बेंगल में जब वो गुजता था तो उसके लिए उसको और एक अलग से टैक्स उसको पे करना पड़ता था तो यह स्टेट गवर्मेंट हर स्टेट गवर्मेंट यह अलग-अलग से वसूल करता था उसके बाद और एक टैक्स जो स्टेट गवर्मेंट वसूल करता था व कहीं घुमने गए हैं और होटेल में जाके ठहरे हैं तो उस होटेल के लिए हम जो ठहरे हैं उसके लिए हमें एक लगजरी टैक्स हमें पे करना पड़ता था state government को जैने कि जिस hotel में हम है और वो hotel जिस state के अंदर है उस state government को हमें hotel के थूँ आपको साथ पता नहीं है लेकिन hotel वाले जब ये जब tax जब आपको जब बिल जब आपको जब देता था तो उसमें luxury tax भी उसमें include होके आपको दिया करता था hotel वाले आपको दिया करता था तो ये था luxury tax और इसके साथ luxury tax में और भी है जैसे कि आप अगर कोई car खड़िते थे अगर कोई car खड़िता है तो उसमें भी luxury tax impose होता है यानि कि उसमें भी luxury tax आता है तो ये state government वसूल करता था अब आते हैं कि central government indirect tax क्या क्या वसूल करता था अब देखें central government सबसे पहले indirect tax वसूल करता था वो है excise duty ठीक है अब ये excise duty वसूल करता था central government उसके बाद था service tax एक service tax भी state government हमसे वसूल करता था अब ये service tax क्या होता था दोस्तों जैसे कि आप सोचे लीजिए कि आप कोई restaurant में आप खाने गए है तो वहाँ पर आप देख सकेंगे कि वहाँ पर अलग से एक service tax आप से लिया करता था बिल के अंदर ही service tax अलग से आपको मिल जाएगा कि इतना परसेल service tax आपको पे करना है बिल के साथ-साथ तो वह central government हमसे वसूल करता था ठीक है अब इसके साथ साथ और एक वसूल करता था central government वह है central sales tax sales tax हाला कि central sales tax अभी भी कुछ-कुछ मतलब commodities के लिए यानि कुछ-कुछ सामान के लिए अभी भी central sales tax है लेकिन maximum जो central sales tax है वो उड़ गया है central sales tax अभी 5-6 commodity के लिए है तो वो अलग एक topic है उसको मैं बाद में आउनों को एक discuss कर लूँगा उसके बाद जो आता था central government हमसे जो वसूल करता था वो है custom duty custom duty दोस्तों वो है कि आप सोच लिजे कि वीदेश से आपके लिए कोई सामान आ रहा है और आके आप एरपोर्ट के थू आ रहा है या फिर डिफिनेटली वीदेश से कोई सामान आएगा तो आप यारपोर्ट के थू या फिर जहाज के थू अगर जहाज के थू अगर आता है तो बंदरगाओ में आएगा तो ये दो ज़गा PEN कस्टम डूटी वाले रहते थे, तो जो सामान आपने जो बीडेश से जो मंगवाया है, उस सामान में 99% सामान में आपको कस्टम डूटी पै करना पड़ता था, यहनि कि आप बीडेश से सामान ला रहे हैं आपके लिए अपने पर दूसरे किसी के लिए तो उस सामान पे आपको इंडिया में वो सामान लेके घुसने के लिए आपको एक कस्टम डूटी पे करना परता था तो देखी इतने सारे इतने सारे टैक्स इंडिरेक्ट टैक्स हम से स्टेट गवर्मेट्ट और सेंडिर Sound करता था अभी तक, ठीक है, इंडिरेक्ट रूप से हमसे वसुल करता था अब दिख लेते हैं कि GST क्या है और GST तो आप लोगों को पहले ही मैं बता दिया हूँ कि GST इंडिरेक्ट टैक्स है अब ये GST आने के बाद अब ये इतने सारे जो टैक्स हमसे स्टेट गवर्मेंट और सेंडिरल गवर्मेंट हमसे वसुल करता था उस पर के इंपक्ट पड़ेगा और उसको उसमें से कौन-कौन सा रहेगा और कौन-कौन सा हट जा रहा है तो चलिए देख लेते हैं तो सबसे पहले इंडिरेक्ट टैक्स GST आने के बाद दो तरह के GST रहेगा दोस्तों एक है SGST यानि की State Goods and Service Tax CGST यानि की Central Goods and Service Tax ये दो प्रकर के GST लागू होगा GST यानि की State Goods and Service Tax ये इतने State Government के उपर ये लागू होगा यानि की State Government जो चार्ट टैक्स मैंने जो आप लोगो बताया था उस चार्ट टैक्स को सभी के सभी टैक्स को जो सभी चार्ट टैक्स है सभी के सभी टैक्स उठ जाएगा अभी से उठ जा रहा है ठीक है और उसके जगा SGST एक ही टैक्स उसके जगा State Government हम से वसुल करेगा जो जो वैट था, Entertainment Tax था Entry Tax था और Lensory Tax था सभी उठ जाएगा अब state government जो जो टैक्सार से वसिल को ता तो यह सभी उठ जाएगा और उसके जगा SGST Central Government एक ही टैक्स हमसे लेगा और Central Government की बात करें तो सिर्फ Custom Duty को छोड़के आप याद रखिएगा दोस्तों सिर्फ Custom Duty को छोड़के बाकिके जो तीन जो टैक्स है यानि कि Excise Duty, Service Tax और Central Sales Tax यह तीनों के तीनों उठ जाएगा ठीक है उठ जाके CGST उसमे आएगा यानि कि Central Goods and Service Tax आजाएगा यह तीनों के जगा हाला कि Central Sales Tax अभी बी कुछ-कुछ Commodity में अभी भी है लेकिन वह हर Commodity में नहीं है वह अलग से उसके लिए एक पुड़ा खा-पुड़ा एक अलग से उसके लिए एक पैनल है तो वह GST के अंदर आथा नहीं है वह अलग से पैनल है तो इसल कि Central Sales Tax अभी तक यहां पर जिस जिस जगह पर लागू होता था यह भी उड़ जाएगा Central Sales Tax भी उड़ जाएगा यह तीनों उड़ जाएगा सिफ Custom Duty जैसे है अभी वैसे ही रहेगा पस यह तीनों उड़ जाके CGST आ जाएगा यानि कि बस दो टैक्सी दो प्रकार के टैक्स ही अभी इंडिया में रहेगा इंडिरेक्ट टैक्स इंडिया में रहेगा दो प्रकार की इंडिरेक्ट टैक्स ही इंडिया में रहेगा तो स्लैब के बारे में मैं बाद में और एक वीडियो में मैं पुरा का पूरा एक्दम एपर से लेके, टॉप से लेके, बटम तक, slabs, क्या-क्या है, कॉन-कॉन सा slabs में, किन-किन केटगरी, किन-किन food items, और किन-किन items को, किस-किस केटगरी में रखा गया है, 5% GST में कॉन-कॉन सी केटेगरी आता है, आते हैं या फिर उसके बाद 12% में कौन-कौन सा आता है या फिर उसके बाद 18% में कौन-कौन आता है फिर 28% में कौन-कौन आता है और 0% में कौन-कौन आता है मैं सबके सब दूसरे वीडियो में मैं एकदम पुरा-कपुरा डिस्क्टाइब कर दूंगा पुरा-कपुरा मैं मुझे पता चलेगा कि आप लोग मैं जो वीडियो बनाता हूं आप लोग उसको पसंद कर रहे हैं या फिर नहीं पसंद कर रहे हैं कोई भी हो कुछ भी हो आप लोग बस कमेंट कीजिए तो मुझे पता चलेगा और इससे क्या होगा कि मुझे यह भी पता चलेगा कि मैं आप आप लोग के लिए मुझे कौन-कौन सा वीडियो मुझे नहीं बनाना है े तो दोस्तो मैं फिर से कहता हूं कि आप लोग जल्ली से मैंने इस चैल को सब्सक्राइब करीजिए इस जान कसे अब लोग को फाइदा एक यहोगा कि मैं जब भी कोई वीडियो में अपलोड करूँगा आप लोगों तक तुरांट उसके मुटिक्विशन पहुच जाएगा और ये विलकुल फ्री है दोस्तों तो जो फ्री है उसके लिए सोचना क्या बस सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों सबसे लास्ट में मैं बस एक बार तावलों को बठा देना चाहता हूँ कि मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मेरे बहुत सारे फॉलोवर्स ने इवेन यहां का जो सब्सक्राइबर्स है मेरे इस चैनल पे जो सब्सक्राइबर्स है मुझे जो चाने वाले हैं तिक उन में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे मेरे पर्सनल जो फोन नमबर है वो मुझसे मांगा है कभी कभार मांगते हैं आप देख भी सकते हैं लेकिन दोस्तों फ्रैंग ली कह रहा हूं पॉसिबल होता नहीं है कि मैं हरेको मैं फोन नमबर दू लेकिन आप लोग चिंदा मत किजेगा मुझे पता है कि ये जो टॉपिक मैं जो डिसकस कर रहा हूं ये पोध इंपोर्टेंट एक टॉपिक होता है Law Health India में बहुत सारी इंपोर्टेंट्स टॉपिक है जो कि बहुत सारे लोगों के अंदर बहुत सारे questions रहता है और जो questions सब के साथ share भी नहीं किया जा सकता मुझे पता है इसा बहुत सारे problems उप्यान्स कुछ बहुत सारे problems मैं कुछ भी फेस करता हूँ और मेरे जो clients आते हैं मेरे जुुम्हों पर जो clients आते हैं वो भी मुझसे मांगते है एक privacy मांगते है मुझे पता है तो मैं बहुत जल्दी आप लोगों के लिए मैं देखता हूँ मैं कुछ कर सकता हूँ या नहीं तो तब तक के लिए मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं बहुत जल्डी ही उसके लिए मैं एक जरूर एक उपाय में निकालूंगा तो दोस्तो आप लोगे साथ फिर से मुलाकात होगा नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई